दोस्तों आप ये देख सकते हैं ये वेब व्हाट्सएप है और इसमें मेरे एक सब्सक्राइबर ने मैसेज किया है, thank you sir, आपके बताए गए रूल से चार दिन के अंदर ही सेल आ गया। और ये सेल किसका है? ये अमेजन का है। वो एज ए अमेजन एफिलिएट काम कर रहे हैं, यूट्यूब चैनल बना रखा है उन्होंने, चार से पांच चैनल बनाया है और सब पे बहुत अच्छे से वो मेहनत कर रहे हैं। और आप यहाँ पे देख सकते हैं उनको एक सेल आया थर्टी एट रुपीज का, मतलब उन्होंने सेल स्टार्ट कर दिया और अब वो आगे बढ़ेंगे। तो क्या आप भी इसी तरह का सेल जनरेट करना चाहते हैं और अमेजन पे अर्निंग करना चाहते हैं तो बने रहे इस वीडियो में। आज मैं फिर अमेजन के लिए एक शॉर्ट्स का वीडियो लेकर आया हूं जिसपे कि आप बहुत अच्छे से टारगेट कर सकते हैं अमेजन के प्रोडक्ट्स और सेल्स जनरेट कर सकते हैं। तो प्रैक्टिकली सीखें, एक एक स्टेप बताने वाला हूं, कहीं भी स्किप ना करें, इंप्लीमेंट करें और मनी अर्न करें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं neerajvijay और आप देख रहे हैं आपका channel Semsols learn before implement. तो मैंने दिखाया कि कैसे मेरे सब्सक्राइबर अर्न कर रहे हैं और ये सिर्फ एक एग्जांपल है। ऐसे मेरे पास तीन से चार मैसेजेस डेली आते हैं और सब लोग अमेजन एफिलिएट से अर्न कर रहे हैं, शॉर्ट्स बनाकर अर्न कर रहे हैं। तो क्या आप भी अर्न करना चाहते हैं, इस तरह की अर्निंग जनरेट करना चाहते हैं तो बने रहें इस वीडियो में, पूरा अंत तक देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और अगर आपको मनी मेकिंग से रिलेटेड चैनल पसंद आते हैं, वीडियोस पसंद आते हैं तो हमारा चैनल बिल्कुल आपके लिए सही है। अगर आप नए हमारे चैनल पर तो आज ही सब्सक्राइब करें, नीचे रेड बटन आ रहा है सब्सक्राइब का, उसको हिट करें और बेल का आइकन जरूर क्लिक करें ताकि आपके पास लेटेस्ट नोटिफिकेशन चला कि हमें कौन सा नया वीडियो डाला है मनी अर्निंग से रिलेटेड। और हमारा three day workshop affiliate marketing का, जो कि आपको सिखा देगा कि कैसे ऑनलाइन अर्निंग करनी है। एफिलिएट मार्केटिंग आपको बताता है कि कैसे ऑनलाइन अर्निंग किया जाता है, वो बिल्कुल फ्री है। थ्री डे आप फ्री सीखेंगे एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में। बहुत सारे लोगों ने ज्वाइन किया है, उसको सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, इंप्लीमेंट कर रहे हैं और फायदा उठा रहे हैं। तो आप क्यों पीछे हैं, आज ही ज्वाइन करें। लिंक मैंने नीचे दे दिया डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करें, फॉर्म फिलअप करें, एस एम एस पे और ईमेल पे क्लास का लिंक आएगा, क्लिक करें और क्लास को स्टार्ट करें, पूरा सीखें और इंप्लीमेंट करें। तो चलिए अब मैं लैपटॉप पे जाता हूं, आपको बताता हूं कैसे आपको अमेजन एफिलिएट को टारगेट करना है YouTube shorts में, और बिल्कुल न्यू निश, आज न्यू निश में बताने वाला हूं जिसमें ना आपको फेस दिखाना है ना वीडियो शूट करना है, बस आपको एडिटिंग करनी है और अच्छे से एडिटिंग करनी है ताकि आप आराम से वायरल हो सके और मनी अर्न कर सके। तो चलिए इसको सीखते हैं। दोस्तों अब मैं लैपटॉप पे हूं और सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि अगर आप अमेजन में एफिलिएट नहीं है तो आप अमेजन के साइट पे जाएंगे अमेजन डॉट इन और वहां पे जाकर आप नीचे आएंगे और नीचे आप करेंगे, यहां पे आप देख सकते हैं बिकम एन एफिलिएट, यहां से क्लिक करेंगे और इसके एफिलिएट प्रोग्राम पे साइन अप कर लेंगे। कैसे साइन अप करना है मैं आई बटन में पूरा लिंक दे रहा हूं वीडियो का, उसको आप देखें, समझें और यहां पे साइन अप कर लें। जब आप साइन अप कर लेंगे तो जैसे ही आप अमेजन में आएंगे आपके पास ये साइट स्ट्रिप आ जाएगा अमेजन एसोसिएट का। यहाँ पे कोई भी प्रोडक्ट आप सेल करना चाहते हैं उसको आप सर्च करें। जैसे मैं किचन यूटेंसिल्स सर्च करना चाहता हूं, तो यहाँ पे आप जाएंगे, सर्च करेंगे और बहुत सारे किचन यूटेंसिल्स आ जाते हैं, ठीक है। अब चलिए मैं ये परफेक्ट शॉप चकली मेकर, ठीक है, मुरुक्कू, इसको मैं प्रमोट करना चाहता हूं। तो ये मैं देखिए ये पेज आपको खोल लेना है उस प्रोडक्ट का और यहां से आपको सिर्फ टेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। यहां से टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इसका एफिलिएट लिंक हमें मिल जाएगा। तो इस तरह से ये काम करता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एफिलिएट लिंक हमारे पास आ गया, ठीक है। अब इसके अलावा अगर आप डैशबोर्ड के अंदर आप यहाँ से काम नहीं करना चाहते, यहाँ से एफिलिएट लिंक नहीं लेना चाहते हैं, तो आप डैशबोर्ड में जाएंगे। ये हमारा डैशबोर्ड है, यहाँ पे आप करेंगे प्रोडक्ट लिंक्स और यहाँ से आप निकालेंगे प्रोडक्ट लिंक पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखिए सर्च कीवर्ड है या A S I N number है, तो मैं यहाँ पे कीवर्ड जो है उसी को ले लेता हूँ और यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। ये डैशबोर्ड के अंदर आप जाएंगे, यहाँ से सर्च कर लेंगे की, कीवर्ड डाल के और देखिए आपके पास, मैं नीचे जाता हूँ, ये आ चुका है, ठीक है। बहुत सारे कंपनीज का आ चुका है। आप जिसका भी लिंक लेना चाहें यहाँ से करेंगे गेट लिंक और यहाँ से आप करेंगे टेक्स्ट ओनली और यहाँ से आप इस लिंक को सॉर्ट कर लेंगे, सॉर्ट लिंक। बस ये सेम टू सेम लिंक आपके पास आ गया। आप डैशबोर्ड से भी इस तरह निकाल सकते हैं। तो आपके पास एफिलिएट लिंक आ चुका है, आपने एफिलिएट लिंक निकाल लिया है, निकालना सीख लिया कैसे निकालना है अमेजन एसोसिएट में अकाउंट बनाने के बाद। अब चलिए मैं एक ऐसा नीश बताने वाला हूं जहां की आप प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे और सेल्स जनरेट करेंगे। और आज का हमारा नीश है रेसिपीज। जी हाँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं इन्होंने क्या किया, ये चैनल है the cooking foodie और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इनका मंथली विजिट्स क्या है। मंथली विजिट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं eight point one million last thirty days, ठीक है। लास्ट थर्टी डेज में एट पॉइंट वन मिलियन। और वीडियोस कैसा है, ना इसमें फेस है ना वॉइस ओवर है, सिर्फ म्यूजिक है। चलिए मैं आपको म्यूजिक भी सुना देता हूँ। ये देखिए सिर्फ म्यूजिक है और इसमें इन्होंने सिर्फ बताया है कैसे ये काम करता है। ये जो रेसिपी ये दिखा रहे हैं ये आपको सिर्फ म्यूजिक के साथ दिखा रहे हैं कैसे ये बनाना है बस, ठीक है। तो ये था पहला चैनल। अब इसके डिस्क्रिप्शन में चला जाता हूं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विजिट my online shop, इन्होंने पूरा ऑनलाइन शॉप बना रखा है अपना और वहां पे ये किचन यूटेंसिल्स सेल कर रहे हैं। आप सोच कर देखिए, सिर्फ यूट्यूब चैनल पे वो रेसिपीज अपलोड कर रहे हैं और वहां से ना वॉइस ओवर है ना फेस है, सिर्फ रेसिपी कैसे कैसे करना है वो बता रहे हैं और पूरा एक साइट चला रहे हैं और यहाँ पे ये अच्छा खासा सेल्स जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। ये था पहला चैनल। दूसरा चैनल आप देख सकते हैं, दूसरा चैनल है अल्टीमेट कीटो स्नैक्स, ठीक है। अब इसका मंथली विजिटर्स आप देख सकते हैं three point four million visitors, same to same concept, इसमें भी म्यूजिक है और आप देख सकते हैं सिर्फ प्रोसेस इसमें दिखाया गया है कैसे आपको बनाना है, ठीक है, और कुछ नहीं है। और इसके भी अगर मैं डिस्क्रिप्शन में चला जाता हूं तो आप यहां पे देख सकते हैं। चलिए मैं नीचे जाता हूं और आप यहां पे देख सकते हैं try these delicious snacks for yourself. अब इसको मैं ओपन करता हूं, टेस्टी डॉट को इनकी साइट है, ये भी अपने वेबसाइट पे ले जा रहे हैं और वहां पे ये एफिलिएट या अपना खुद का प्रोडक्ट सेल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए इन्होंने एडसेंस लगा रखा है, एडवर्टीजमेंट आ रहा है, तो इस तरह से ये यहाँ से अर्न कर रहे हैं, ठीक है। अब तीसरी जो एग्जाम्पल मैंने दिखाई है वो है, आप देख सकते हैं जो चैनल है the dinner bite, और सेम टू सेम कॉन्सेप्ट है, यहाँ भी सिर्फ म्यूजिक है और रेसिपी है कैसे करना है, ठीक है। ये जो डिप है इसको बनाने की रेसिपी है, ठीक है। तो इसको भी मैं स्टॉप कर देता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं monthly six lakh monthly visitor से बिल्कुल नया चैनल है। और इसके भी अगर मैं डिस्क्रिप्शन में जाता हूँ तो इनकी भी अपनी खुद की वेबसाइट है, ठीक है। तो सब लोग अपनी वेबसाइट बनाकर यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं और यहाँ पे ये अपना प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं या एफिलिएट का प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं। तो आपने देखा किस तरह से ये काम कर रहे हैं चैनल्स के थ्रू। तो आपका अगला क्वेश्चन क्या है? आपका अगला क्वेश्चन यही होगा कि सर मैं इस तरह के वीडियोस कहाँ से लाऊंगा, मैं फ्री वीडियोस कहाँ से लाऊंगा। तो चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कैसे लाना है, कैसे एडिट करना है और कैसे आप उस पर काम कर सकते हैं। तो आपको कहाँ जाना है? आपको जाना है यूट्यूब पे। आप यूट्यूब यूट्यूब पे जाएंगे, सर्च करेंगे रेसिपीज़, ठीक है, रेसिपीज फॉर स्नैक डिनर, बहुत सारे आ गया, कोई भी सर्च कर सकते हैं। मैं सिर्फ रेसिपी सर्च कर रहा हूँ और इसको चलिए मैं सर्च कर देता हूँ। यहाँ पे आपके पास बहुत सारे रेसिपी आ जाएंगे, बट आपको करना क्या है, आपको फिल्टर्स करना है और उसमें करना है क्रिएटिव कॉमन्स, ठीक है। क्रिएटिव कॉमन मतलब आपके पास ये सब आप यूज़ कर सकते हैं, जो भी इसका क्रिएटर है उसने आपको राइट दिया है कि आप इसको यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे कोई कॉपीराइट नहीं आएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप वीडियोस को ले लें, बट मैं आपको हमेशा कहूँगा कि इस वीडियोस को भी आप थोड़ा एडिट कर लें, अपना म्यूजिक डाल दें ताकि ये कॉपीराइट से बचा रहे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको इसमें से एक वीडियो ले लेना है। चलिए मैं ये वीडियो ले लेता हूँ और यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी लिंक, और मैं डाउनलोड कर लूँगा कहाँ से, Y two mate dot com, ठीक है। और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, यहाँ से डाउनलोड कर लूँगा, सेव फाइल, और ये वीडियो मेरे पास आ चुका है, ठीक है। आप इसका थंबनेल खुद से बनाएंगे ताकि थंबनेल डिफरेंट हो जाए, वो भी मैं बताऊंगा। पहले वीडियो को कैसे एडिट करना है चलिए वो देख लेते हैं। तो आपको कहाँ जाना होगा, आपको जाना होगा कैनवा पे। कैनवा पे चले जाएंगे। कैनवा का ट्यूटोरियल भी मैंने बना दिया है इमेज के लिए, वीडियो के लिए। हर संडे को मैं कैनवा का ट्यूटोरियल एक सेगमेंट के लिए मैं बनाऊंगा, जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, पिंटरेस्ट, सबके लिए मैं धीरे धीरे बनाता जाऊंगा ताकि आपको मदद मिले और आप वहां से सीखते रहें।
तो यहाँ पे आप जाएंगे और आप करेंगे यूट्यूब वीडियो, ठीक है। वीडियो जो नॉर्मल आपका nineteen twenty into ten eighty pixels वाला है उसको आप ले लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे करेंगे क्रिएट अ ब्लैंक टेम्पलेट और यहाँ पर आप अपना जो वीडियो उसको अपलोड कर देंगे। ये देखिए, इसको मैं अपलोड कर देता हूँ। ये अपलोड होने में टाइम लगेगा क्योंकि थोड़ा बड़ा वीडियो है। दोस्तों ये अपलोड हो चुका है और इसका म्यूज़िक जो है यहाँ से मैं बंद कर दूंगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं इसको यहाँ से यहाँ ले आया और इसको मैं इनलार्ज कर दूंगा। पहले ये इनलार्ज कर दिया मैंने। और दूसरी चीज़, यहाँ से आप इसका म्यूज़िक ऑफ कर सकते हैं। और सबसे पहले आपको ये जो आ रहा है इसको आपको एलिमिनेट कर देना है, ठीक है। तो इसको आप यहाँ से ट्रिम करेंगे और यहाँ से इसको हटा देंगे, ठीक है। और ये पार्ट आपको रखना है ताकि दिखे कि आप क्या बना रहे हैं, तो ये आप रख लेंगे ताकि ये लिखा हुआ भी आ जाए और ये आप डन कर देंगे। तो पहला आपका स्लाइड बन गया। अब यहाँ पे देखिए कश्यप किचन आ रहा है, तो इसको आप क्या कर सकते हैं, एलिमेंट्स में जाएंगे और यहाँ से आप एलिमेंट लेंगे और ऊपर पूरा आप एलिमेंट डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ले आएंगे एलिमेंट को, इसको ऊपर ले जाएं और यहाँ पे आप लिख सकते हैं कुछ भी। इसको आप पहले इनलार्ज कर लें पूरा स्लाइड को यहाँ तक, और यहाँ पे आप लिख सकते हैं। देखिए हेडिंग डाल दें, आप हेडिंग में लिख सकते हैं। पहले मैं इसको स्मॉल कर देता हूँ फॉन्ट, और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ your favourite kitchen appliances link in description, click and order today, ठीक है। ये हो गया। और इसको मैं फॉन्ट इसका बड़ा कर देता हूँ ताकि ये साफ साफ दिखे, और इतना बड़ा नहीं, छोटा। और ये देखिए ये हो गया हमारा, और ये दिख भी रहा है। इसका कलर मैं और चेंज कर देता हूँ, ब्लैक कर देता हूँ ताकि ये साफ साफ दिखे, ठीक है। अब इसको मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ कि कैसा ये दिख रहा है। ये देखिए आप क्या बना रहे हैं, आपने उसको दिखा दिया। अब इसके बाद इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे प्लस करना है, और मैं आपको दो तीन स्टेप में बता देता हूँ, बाकी आप खुद से इसको कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ से फिर से वीडियो को लाना है और हमें एक एक चीज़ों को यहाँ पे दिखा देना है क्या क्या यहाँ पे आप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है।
एक ऑमलेट हम अक्सर बनाया करते हैं, लेकिन थोड़े से चेंजेस के साथ आप उसे और भी ज़्यादा टेम्पटिंग और।
तो पहले मैं इसको इनलार्ज कर देता हूँ
हेल्दी बना सकते हैं।
थोड़ा मेहनत आपको करना पड़ेगा अगर आपको Earning करनी है।
Hello everyone, welcome to Kashyap's kitchen channel. आज हम बनाएंगे एग चीज़ ऑमलेट, जिसमें काफ़ी सारी सब्जियों का इस्तेमाल करेंगे।
और जो लोग बोलते हैं कि सर अर्निंग नहीं होती, उनको मैंने लाइव प्रूफ भी दिखा दिया है, तो अर्निंग होती है।
इसमें चीज़ होने के
और मैं पहले वीडियो पे चला जाता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ दोनों चीज़ों को, कंट्रोल सी, और यहाँ पे आके यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा। देखिए यहाँ पे आ गया। अब इसको क्लिक करना है, हमें हमें ट्रिम करना है। ये सेकेंड स्लाइड पे हूँ मैं, यहाँ से मैं इसको ट्रिम कर दूंगा।
एग ऑमलेट हम
एग, जो जो दो तीन चीज़ें आप एक साथ दिखा सकते हैं, ठीक है, यहाँ तक आप दिखा दें और इसको रहने दें, ठीक है, इसको डन कर दें।
को तोड़ के हम एक मिक्सिंग बाउल में ऐड कर देंगे
इसको और भी शॉर्ट कर सकते हैं अगर आप ट्रिम करना चाहें तो, मिक्स जो मिक्स हो रहा है उसको,
और उसे अच्छी तरह से हमें विस्क कर लेना है। आप चाहें तो फोर्क से भी ये काम कर सकते हैं।
तो इसको आप यहाँ तक रहने दें, ठीक है।
इसे तब तक मिलाइए,
उसके बाद आप तीसरे प्लस साइन पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे फिर से ऐड कर देंगे इसको, ठीक है, और इसको इनलार्ज कर देंगे। के हमने जो किया वो मैं आपको दिखा रहा हूँ।
आप उसे और भी ज़्यादा टेम्पटिंग और हेल्दी बना सकते हैं। Hello everyone, welcome to Kashyap's kitchen channel.
और यहाँ से फिर आप वापस जाएंगे, आपने कॉपी कर रखा है तो यहाँ पे आप सीधे पेस्ट कर सकते हैं, वापस जाने की ज़रूरत नहीं है।
आज हम
ये थर्ड वाला मैं फिर से आ जाता हूँ इस पर, थर्ड वाले पे, और यहाँ पे मैं कंट्रोल we कर दूँगा। ये देखिए ये आ गया। अब इसको मैं क्लिक करूँगा, हमें ट्रिम करना है, जहाँ तक हमने ले लिया है उसके आगे ले जाना है।
एग ऑमलेट हम
तो यहाँ पे फिर हम थोड़ा सा इसको स्पीड कर सकते हैं, और आप जितना ज़्यादा ट्रिम करेंगे, जितना ज़्यादा उसको छोटा छोटा कर देंगे, उतना ज़्यादा आपका अच्छा हो जाएगा, ठीक है।
एक पैन गरम किया मैंने, गैस का फ्लेम लो कर एक पैन गरम किया मैंने, गैस का फ्लेम लो कर दीजिए।
ये डन हो गया।
ऐड करेंगे इसमें दो चम्मच के लगभग बटर।
तो इस तरह से आप पूरा, ये देखिए बटर सारा स्टेप आ रहा है, इस तरह से आप पूरे वीडियो को बना सकते हैं जैसे मैंने आपको बताया, ट्रिम कर करके, और इसको कंप्लीट कर लें, ठीक है।
आप इसे डेयरी में भी बना सकते हैं, जो भी बहुत टेस्टी बनेगी। बटर को हल्का सा मेल्ट कर लीजिए, पूरी तरह से नहीं, नहीं तो वो जलने लगता है।
और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको म्यूजिक डाल देना है, अपलोड्स में जाएंगे और यहाँ से ऑडियो डाल देंगे, ठीक है।
और मिक्सचर पोर करने से पहले उसे एक मिनट मिला लीजिए, नहीं तो फिर तो यहाँ पे इसे हम डाल देंगे पैन में
तो हमें ऑडियो डालना है, तो सबसे पहले हम चले जाते हैं फर्स्ट वाले पे, यहाँ से हम चले जाएंगे फर्स्ट पे और यहाँ पे हम अपना ऑडियो डाल देंगे।
और इसे लगभग दस सेकंड तक पकने दीजिए।
ये ऑडियो हम डाल देते हैं यहाँ पे, और ये देखिए ये पूरे वीडियो में ये ऑडियो आ चुका है, ठीक है। इसको हम लोग देख लेते हैं और इसको मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। एक सौ छियालीस मिनट का ये। अब देखिए इसको मैंने एडिट कर दिया है और ये आगे प्ले होता रहेगा। क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो आपको दिखा दिया गया है और कैसे बनाना है ये सारा।
तोड़ के हम एक मिक्सिंग बाउल में ऐड कर देंगे और उसे इसे तब तक मिलाइए जब तक कि एग योक पूरी तरह से लाल ना
और आप जितना छोटा छोटा एडिट करेंगे, ये मैंने कैनवा में इसलिए बनाया ताकि आप अच्छे से एडिट कर सकें। मैं दूसरा सॉफ्टवेयर भी यूज़ कर सकता था जिसमें बहुत आसान हो जाएगा काम। मैंने पहले ही बताया है, वो लिंक मैं दे दूंगा, वहाँ से आप उसको डाउनलोड करके वहाँ एडिट कर सकते हैं। इसको मैं फिल्मोरा में भी एडिट कर सकता हूँ, वहाँ भी बहुत आसान हो जाएगा ये काम, ठीक है। तो इस तरह से आप देखिए बहुत आसानी से आपने वीडियो ले लिया है और उसको एडिट भी कर लिया है।
बारी आती है सब्जियों को ऐड करने की, ऐड कर सकते हैं। जलने लगता है
उसका म्यूजिक हटा के, उसका वॉइस ओवर हटा के आपने अपना वॉइस ओवर दे दिया है, ठीक है।
और इसे लगभग दस सेकंड तक पकने दीजिए।
और इस तरह से आप रेसिपी तैयार कर लिया है आपने और उसको यहाँ से आप डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है।
यहाँ से डाउनलोड क्लिक करेंगे और ये डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से वीडियो भी बना लेना है, मैंने आपको बता दिया। आपको यूट्यूब पे जाना है, रेसिपी सर्च करना है। रेसिपी सर्च करते हैं आपके पास बहुत सारा आ जाएगा, recipe for dinner, snacks, lunch, जो भी आप जैसा टारगेट करना चाहें वैसा कर सकते हैं। वहाँ से फिल्टर्स में जाएंगे, क्रिएटिव कॉमन्स में जाएंगे, वहाँ से डाउनलोड करेंगे क्रिएटिव कॉमन्स को, ठीक है, जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से वीडियो को एडिट कर लेंगे और इस तरह से वीडियो बना लेंगे। और उसके बाद आप जाएंगे, आप अपलोड करेंगे यूट्यूब पे, यूट्यूब पे चैनल बना लें रेसिपीज़ का और वहाँ पे आप अपलोड करेंगे। जो भी आपका रेसिपी है उसका नाम लिखेंगे और कैसे बनाते हैं वो लिखेंगे, how to make this, और डिस्क्रिप्शन में आप अपना उसका प्रोसेस लिख दें जो भी आपको डिस्क्रिप्शन लिखना है। और वहाँ पे जो हमारा अमेजन का एफिलिएट लिंक है, ठीक है, आप चाहे किचन यूटेंसिल्स बेचना चाहें, ओवन बेचना चाहें, फ्रिज बेचना चाहें, जो भी आप बेचना चाहें, वहाँ पे उसका एफिलिएट लिंक निकाल के आप डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे डाल देंगे और लिख देंगे you can go here and purchase this, ठीक है। और उसके अलावा आप टैग्स यहाँ पे देखिए, the tags how to make mac and cheese, how to make macaroni and cheese, quick and easy mac and cheese recipe. तो इस तरह से अपने रेसिपी से रिलेटेड टैग्स आपको डालना है और जितना ज़्यादा आप टैग्स डालेंगे उतना ज़्यादा अच्छा है। आपको डिस्क्रिप्शन, टैग और टाइटल पे ध्यान देना है, वो अपने डिस्क्रिप्शन से रिलेटेड ही डालें, ठीक है। और यहाँ पे अमेजन का लिंक डालना है और उसको प्रमोट करना है, या फिर आप एक साथ बहुत सारे को प्रमोट करना चाहें, एक किट डॉट को साइट है, मैंने पहले भी बताया था, ठीक है। यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे आप किचन यूटेंसिल्स बहुत सारे ऐड करके अपना एक किट बना लेंगे और उस किट को कैसे आप अमेजन से लिंक करेंगे वो सारा प्रोसेस मैंने बताया है, उसको आप उसका वीडियो मैं आई बटन में दे दूंगा कैसे आप किट का इस्तेमाल करके यहाँ पे बना सकते हैं। चलिए मैं साइन इन करके आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों ये मैं किट डॉट सी ओ में आ चुका हूँ और यहाँ पे मैंने लॉगिन कर लिया। अभी अपने ईमेल से यहाँ पे लॉगिन बना लें और यहाँ पे आ जाएं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको किट क्रिएट करना है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, आप यहाँ से करेंगे प्लस का साइन यूज़ करेंगे और यहाँ पे आप देखिए क्रिएट अ न्यू किट करेंगे और यहाँ पे कर देंगे किचन अप्लायंसेज, ठीक है। और यहाँ पे भी आप डिस्क्रिप्शन दे देंगे और नेक्स्ट कर देंगे और सर्च फॉर अ प्रोडक्ट और पेस्ट अ लिंक। तो चलिए मैं लिंक प्लेस करके ही यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ। अमेजन पे जाता हूँ, वहाँ पे किचन अप्लायंसेज सर्च करूँगा, अप्लायंसेज, और ये एक आ रहा है, इसका मैं कॉपी कर लूँ लिंक और मैं चला जाऊँ किट पे और यहाँ पे डाल दूँ पेस्ट एंड सर्च। ये देखिए, ये मैं कर दूंगा ऐड टू किट, ये मेरे किट में ऐड हो जाएगा। अगर मैं दूसरा प्रोडक्ट ऐड करना चाहूँ तो यहाँ से मैं ले सकता हूँ, यहाँ से कॉपी लिंक और यहाँ से दूसरा प्रोडक्ट मैं कर देता हूँ और ये मैं ऐड कर दूंगा अपने किट में, ठीक है। ऐड टू किट, प्रोडक्ट का नेम यहाँ से आया नहीं है तो यहाँ से मैं ले लेता हूँ और इसको डाल दूंगा, ऐड टू किट कर दूंगा और ये मेरा किट तैयार हो गया है। ये देखिए व्यू किट करूंगा, ये मेरा किट आ चुका है, ये देखिए। और यहाँ से मैं शेयर कर सकता हूँ, ठीक है। या फिर मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ व्यू प्रोफाइल, और यहाँ पे थ्री किट्स है मेरे, मैं नीचे चला जाता हूँ। ये देखिए थ्री किट्स हैं, अभी जो मैंने बनाया है वो भी है। तो यहाँ से मैं नीचे जाता हूँ और इसको मैं क्लिक करूँगा तो मेरा किट का यू आर एल आ जाएगा और इस यू आर एल को मैं अमेजन में डाल दूंगा, ठीक है। अब इसको मैं दूसरे ब्राउज़र में खोल के देख लेता हूँ। ये देखिए इस तरह से मेरा किट आ जाएगा और इसको आप क्लिक करेंगे और इसको आप परचेस कर सकते हैं अमेजन पे जाके, ठीक है। यहाँ पे मेरा एफिलिएट आईडी देखिए, यहाँ से आप जा सकते हैं और एफिलिएट आईडी आप कैसे इस पर लगाएंगे वो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से आप जाएंगे, एडिट प्रोफाइल करेंगे और यहाँ पे आप मोनेटाइज पे आएंगे और मोनेटाइज पे आप अपना एफिलिएट आईडी डाल देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए enter your affiliate codes for select store. अब अमेजन में मैंने अपना डाल रखा है जो भी आपका ट्रैकिंग आईडी है, ठीक है। तो यहाँ पे आप डाल देंगे ट्रैकिंग आईडी। देखिए ये इंडिया का मेरा ट्रैकिंग आईडी यहाँ पे डाल दिया है मैंने। और ट्रैकिंग आईडी आपको कहाँ से मिलेगा? आपका ट्रैकिंग आईडी मिलेगा आपके अमेजन एफिलिएट से, ठीक है। यहाँ से आप जाएंगे अमेजन एफिलिएट के अंदर और ऊपर आप देखेंगे स्टोर, ऊपर आप देखेंगे स्टोर, यही ट्रैकिंग आईडी है। इसको आपको सिर्फ इसको लेना है और यहाँ पे आपको आके डाल देना है मोनेटाइज में, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने उसी तरह का डाला है, आप सारे में डाल देंगे, यू एस के बाद यू एस में डाल देंगे। ये ऑटोमेटिक इसने खुद से जनरेट कर लिया और यहाँ पे डाल दिया है। तो ये प्रोडक्ट अगर कहीं से भी सेल होता है तो मुझे आईडी यहाँ पे आ रहा है और मुझे इसका कमीशन मिल जाएगा। तो इस तरह से आपको किट में कर लेना है और किट बना के अपना सेल कर सकते हैं आप। एक किट में आप बहुत सारे प्रोडक्ट्स को ऐड कर सकते हैं और उसको शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के लिए आपको यहाँ से क्लिक करेंगे और ये जो लिंक ओपन हो रहा है नीवीज किचन अप्लायंसेज, और इसी को आपको शेयर करना है, ठीक है, इस यू आर एल को। या तो आप डायरेक्ट अमेजन का एफिलिएट लिंक दे सकते हैं या किट बनाएंगे तो उसमें एक, एक साथ बहुत सारे प्रोडक्ट्स आप लिस्टिंग कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ से क्लिक करता हूँ तो देखता हूँ ये, अब देखिए अमेजन पे आप यहाँ पे ले जाएंगे सीधे, लास्ट में मेरा आईडी जुड़ा हुआ है तो मुझे इसका कमीशन मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं। जो नया नीश मैंने बताया है उस पर यूट्यूब का वीडियो बना सकते हैं और वहाँ से अर्न कर सकते हैं एफिलिएट कमीशन। तो इस तरह काम करें और मनी अर्न करें। दोस्तों I hope जो किचन नीश, जो रेसिपी नीश है, जो न्यू नीश है बिल्कुल, वो मैंने बताया है आपको, आप उसको इंप्लीमेंट कर पाएंगे अच्छे से आपने वीडियो को देखा होगा, फॉलो किया होगा और आप प्रैक्टिकली उसको कर पाएंगे। और कोई दिक्कत आती है तो नीचे कमेंट सेक्शन हमेशा ओपन रहता है, वहां पे लिखें, हम सारे कमेंट्स का जवाब देते हैं, आपको सिखाते हैं और बताते हैं। और अगर कोई भी सवाल हो digital marketing, affiliate marketing, career से रिलेटेड, तो हमें जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। हमारा इंस्टा आईडी है सेम डॉट सॉल्स, हमें फॉलो करें, वहां भी आप सवाल पूछ सकते हैं, वहां भी मैं जवाब देता हूं। हमसे इंटरेक्ट करें, हमसे जुड़े रहें। और हमारा थ्री डे का वर्कशॉप एफिलिएट मार्केटिंग का बिल्कुल लाइव है, आज ही ज्वाइन करें, नीचे मैंने लिंक दे दिया है, इसको मिस ना करें। आप ऑनलाइन अर्निंग सीख जाएंगे और लिमिटलेस अर्निंग कर पाएंगे एफिलिएट मार्केटिंग के थ्रू। और हमारा five day workshop digital marketing का अट्ठारह हजार लोगों ने ज्वाइन किया है, फायदा उठा रहे हैं, बिल्कुल फ्री वर्कशॉप है। डिजिटल मार्केटिंग अभी और आने वाला समय में बिल्कुल हॉट अपॉर्चुनिटी है, मिस ना करें। चाहे आप जॉब की तरफ जाना चाहते हो, चाहे अपना बिजनेस ग्रो करना चाहते हो, चाहे आप खुद का काम करना चाहते हो, बहुत सारे वर्टिकल्स हैं जिनको आप टैप कर सकते हैं और ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। उसकी पोटेंशियल बहुत ज्यादा है, तो मिस ना करें। लिंक मैंने नीचे दे दिया, डिजिटल मार्केटिंग का फाइव डे फ्री क्लास है, बहुत कुछ सीखेंगे, इंप्लीमेंट कर पाएंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे। तो आज ही ज्वाइन करें, इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें, इसको छोड़े नहीं। तो चलिए इन्हीं शब्दों के साथ आज के वीडियो को मैं विराम देता हूं। मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, जिसमें आपको सिखाऊंगा कैसे ऑनलाइन अर्निंग करनी है नए नए तरीकों से और कैसे पैसे जनरेट करने हैं। तो कल तक के लिए अपना ख्याल रखें। वंदे मातरम, धन्यवाद, बाय बाय।